Hello everyone, welcome to swami vivekanand institute. My name is Aditi. तो इसके आगे हम ये वाला डिस्कस करेंगे। हमने इससे पहले आयरन के डेफिशिएंसी के बारे में डिस्कस किया था कि यहाँ पे प्रोग्राम्स चलाए जाते हैं जहाँ पर हम आयरन और फॉलिक एसिड को एडिशन प्रोवाइड करते हैं when a women और अ lactating women और a pregnant women is suffering from the deficiency of anaemia. तो यहाँ पर नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे आयोडीन की डेफिशिएंसी। ठीक है, यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं एक कौन सा प्रोग्राम चलाया जाता है, आयोडीन डेफिशिएंसी जो प्रोग्राम है वो चलाया जाता है जिसको भी आयोडीन की डेफिशिएंसी है। आयोडीन क्या है यहाँ पर, एक मिनरल। ठीक है, अगर यहाँ पर किसी को भी आयोडीन की डेफिशिएंसी है, आयोडीन की डेफिशिएंसी से जनरली यहाँ पे गोइटर होता है। ठीक है ना, तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने एक स्कीम चलाई थी कि जिसको भी आयोडीन की डेफिशिएंसी है बॉडी में उसको क्या करेंगे हम, उस डेफिशिएंसी को ख़त्म करेंगे। तो यहाँ पर 1962 में गवर्नमेंट ने एक लॉन्च किया प्रोग्राम, उस प्रोग्राम का नाम क्या है, नेशनल गोइटर कंट्रोल प्रोग्राम। मतलब इसकी डेफिशिएंसी से क्या होगा, गोइटर होगा। तो हमें इस गोइटर को कंट्रोल करना है, करना है, ठीक है, जिसमें हम क्या करेंगे, आयोडाइज्ड सॉल्ट देंगे। ठीक है, इसमें हम क्या प्रोवाइड करेंगे, आयोडाइज्ड सॉल्ट प्रोवाइड करेंगे इन द एंडेमिक रीजन, जो कि आपका अफेक्टेड रीजन है। ठीक है, जो कि अफेक्टेड रीजन है जिसमें आयोडीन की कमी है या ऐसे लोग रहते हैं जिनको आयोडीन की डेफिशिएंसी है, उस एज ग्रुप में हम क्या प्रोवाइड करेंगे, आयोडाइज सॉल्ट जो है प्रोवाइड करेंगे कि यहाँ पर जो लोग हैं वो आयोडाइज सॉल्ट कंज्यूम कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। नेशनल कंट्रोल गोइटर प्रोग्राम दोबारा से री, री, रिकंस्ट्रक्ट हुआ था 1986 में। पहले यहाँ पे 1962 में ये आया था, लॉन्च हुआ था, इसको दोबारा से रिकंस्ट्रक्ट किया था 1986 में। ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या थे इसके? ऑब्जेक्टिव थे कि हमें कॉमन सॉल्ट की जगह आयोडाइज्ड सॉल्ट जो है वो सप्लाई करना है। आप देखिएगा जो अपने जो सॉल्ट आते हैं वो सारे आपके आयोडाइज्ड आते हैं, उस पर लिखा रहता है आयोडाइज्ड सॉल्ट। तो यहाँ पर हमें आयोडाइज्ड सॉल्ट को सप्लाई कर रहा, करना है इंस्टीड ऑफ कॉमन सॉल्ट। उसके बाद रीसर्वे करना है, हमें देखना है कि जो हम आयोडाइज्ड सॉल्ट की सप्लाई कर रहे हैं उसका क्या इम्पैक्ट जो है वो आता है। ठीक है, आयोडाइज्ड सॉल्ट जो हम सप्लाई कर रहे हैं उसका क्या इम्पैक्ट आता है लोगों पे, जब आप, जब लोग हैं उसकी जब कंजप्शन कर रहे हैं, जब उस आयोडाइज्ड सॉल्ट को खा रहे हैं, ठीक है, यूज कर रहे हैं, तो उसका क्या इम्पैक्ट आता है उनकी हेल्थ पे। जो आपका फूड एडल्ट्रेशन एक्ट था, जो फूड अडल्ट्रेशन एक्ट था, ठीक है, वो क्या बोलता था कि आयोडाइज जो है, आयोडाइज्ड जो सॉल्ट है उसमें हमें थर्टी पीपीएम ऑफ आयोडीन रखना है सॉल्ट के अंदर, ठीक है, मैन्युफैक्चर लेवल पे, और हाउस होल्ड लेवल पे हमें कितना रखना है, fifteen ppm means fifteen parts per million. तो यहाँ पर कि जो लिमिट्स हैं वो कितनी होनी चाहिए आयोडीन की, थर्टी पीपीएम मैन्युफैक्चरिंग लेवल पे और फिफ्टीन पीपीएम यहाँ पर हाउस होल्ड लेवल पे। तो ये सारे थे ऑब्जेक्टिव की जब हमें आयोडीन की डेफिशिएंसी को हटाना है लोगों में से तो हमें आयोडाइज्ड सॉल्ट जो है वो बनाने हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बालवाड़ी nutrition स्कीम आई थी, ठीक है। बाल का मतलब होता है चिल्ड्रन, वाड़ी का मतलब होम, जो बच्चे यहाँ पर घर में रहते हैं, ठीक है, जो बच्चे यहाँ पर, ये जो इम्प्लीमेंटेशन है वो आया था नाइनटीन सेवेंटी, नाइनटीन सेवेंटी वन में, ठीक है। किसने लॉन्च किया था ये? By central social welfare board and national level non governmental voluntary organisation, जिसका क्या नाम था, Indian council for child welfare, ठीक है, बच्चों की वेलफेयर के लिए हरिजन सेवक संघ, भारतीय आदिम जाति सेवक संघ and Kasturba national memorial trust, ये लॉन्च किया था प्रोग्राम इनके द्वारा। इसमें क्या था कि यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया गया था ये बाय नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। यहाँ पर क्या था कि यहाँ पे ओवरऑल डेवलपमेंट हम देखते हैं चिल्ड्रन का, उनकी वेलफेयर के लिए, ठीक है, in the terms of their social work. और यहाँ पर जो जो प्रोग्राम्स यहाँ पर चलाए गए थे वो किस लिए थे कि हमें ओवरऑल डेवलपमेंट करना है बच्चों का, ठीक है। यहाँ पर बच्चों का क्या होना चाहिए, ओवरऑल डेवलपमेंट होना चाहिए। और जो कि इसमें हम, इसमें एक चीज़ और क्या था कि यहाँ पे हमें वन थर्ड कैलोरीज प्रोवाइड करनी है और हाफ प्रोटीन प्रोवाइड करना है in for the pre school children, ताकि उनके nutrition और हेल्थ स्टेटस को हम इम्प्रूव कर सकें, जो यहाँ पे आपका बालवाड़ी था, ठीक है। देखो सब स्कीम में क्या है, देखो सब स्कीम में हम किस चीज़ पे फोकस कर रहे हैं मैं आपको बता दूं। जितने भी हमने प्रोग्राम्स पढ़े हैं, ठीक है, तो हमारा मेन फोकस किस पे है यहाँ पे, सबसे पहले nutrition पे, दूसरा उनकी हेल्थ पे, ठीक है, तीसरा वैक्सीनेशन पे, और यहाँ पे चौथा उनकी education पे, ठीक है ना। तो ये जितने भी हमने प्रोग्राम्स पढ़े हैं, चाहे उसमें NATIONAL NUTRITION POLICY आए, चाहे उसमें बालवाड़ी प्रोग्राम आए, चाहे उसमें एनीमिया आए, आयोडीन की डेफिशिएंसी का प्रोग्राम आए, विटामिन ए का आए, तो हम जनरली सब इन चार फैक्टर्स पे फोकस कर रहे हैं, ठीक है। ये चार अम्ब्रेला है, nutrition, health, vaccination and education. हमें क्या करना है, इन्हीं सभी को ध्यान में रखते हुए इम्प्रूवमेंट करना है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, जो ऐसे बच्चे जो माल नरिशमेंट कैटेगरी में आते हैं उनको एनर्जी प्रोवाइड करनी है प्रॉपर, ताकि उनकी बॉडी में डेफिशिएंसी ना रहे। तो यहाँ पे वन थर्ड कैलोरी किसको देनी है, बच्चों को, ठीक है। और हाफ जो, यहाँ पे जो हाफ है प्रोटीन वो किसको जाना चाहिए, प्री स्कूल चिल्ड्रन को, ताकि उनका nutrition और हेल्थ स्टेटस इम्प्रूव हो जाए। तो जो प्री स्कूल चिल्ड्रन हैं जो कि लाए करते हैं थ्री टू फाइव ईयर में, उनको यहाँ पर प्रायोरिटी देनी है, ठीक है। प्रायोरिटी मेनली जो लो इनकम ग्रुप्स में है, ठीक है, लो इनकम ग्रुप में जो फॉल करते हैं तीन से पाँच साल के बच्चे, उनको क्या करनी है, प्रायोरिटी देनी है। सप्लीमेंट्री nutrition जो है यहाँ पे प्रोवाइड करना है, जिसमें 300 कैलोरीज देनी है और 10 ग्राम ऑफ प्रोटीन जो है पर चाइल्ड पर डे हमें यहाँ पर देना है। कितने दिन के लिए, फॉर सेवन सेवेंटी डेज के लिए यहाँ पर सप्लीमेंट्री nutrition जो है प्रोवाइड करना है। कितनी कैलोरीज देनी है जनरली 300 और 10 ग्राम ऑफ प्रोटीन जो है ये हमें प्रोवाइड जो है वो करना है। तो यहाँ पे सप्लीमेंट्री nutrition भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, कैलोरीज डेफिशिएंट है ना, यहाँ पे क्या है, बच्चों में कैलोरी डेफिशिएंट है वो, तो हमें कैलोरीज प्रॉपर प्रोवाइड करनी है, है ना। तो यहाँ पर हम 300 कैलोरीज देंगे और 10 ग्राम ऑफ प्रोटीन हम रिकमेंड करते हैं पर चाइल्ड पर डे, कितने दिनों के लिए, 770 डेज के लिए। सप्लीमेंटेशन के बाद बा, बा, उसके अलावा हम यहाँ पर जो सोशल और इमोशनल डेवलपमेंट के एक्टिविटीज़ है वो भी यहाँ पे चालू करवाते हैं, ताकि लोग जो है वो अवेयर हो जाए about their psychological emotional development, ठीक है जी। तो यहाँ पर ये प्रोग्राम था जिसमें प्री स्कूल चिल्ड्रन पे फोकस किया गया कि जो बच्चे हैं उनको प्रॉपर एजुकेशन, प्रॉपर nutrition हमें प्रोवाइड करना है, ताकि उनकी बॉडी में किसी भी प्रकार की बीमारियां जो है वो ना रहे। नेक्स्ट यहाँ पे आता है स्पेशल nutrition प्रोग्राम SNP। यहाँ से क्वेश्चन आया है पहले, ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन आया है। लॉन्च हुआ था 1970, 1971 में। किसने लॉन्च किया था? Ministry of social welfare, government of India, इस डिपार्टमेंट ने लॉन्च किया था स्पेशल nutrition प्रोग्राम, ठीक है। पहले ये लॉन्च हुआ था सेंट्रल प्रोग्राम की तरह, बट फिर इसको ट्रांसफर कर दिया था स्टेट सेक्टर में, ठीक है। फिफ्थ ईयर प्लान के बाद इसको हमने ट्रांसफॉर्म कर दिया था स्टेट सेक्टर में। सिक्स्थ और सेवेंथ फाइव ईयर प्लान का इसमें क्या स्टेप लिया गया था कि एसएनपी सेंटर्स को, जो स्पेशल nutrition प्रोग्राम्स के जो सेंटर्स बनाए हुए हैं, उनको यहाँ पे क्या किया जाए, उनको कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है, जिसमें आप उनको एक, एक छोटा स्केल है, छोटा आउट इनपुट है, उसको आप एक लार्ज आउटपुट पे यहाँ पे कन्वर्ट कर देते हो एसएनपी को। तो यहाँ पे स्पेशल nutrition के प्रोग्राम्स चलाए जाते हैं आईडीए आईसीडीएस स्कीम को ध्यान में रखते हुए, ताकि हम लोगों की हेल्थ को, हम लोगों के nutrition को, उनको इम्प्रूव जो है हम कर सके। दूसरा, एट प्रेजेंट अभी 22.87 मिलियन बेनिफिशियर्स जो है हम कवर कर सक, कवर कर चुके हैं, ठीक है, जो कि एसएनपी प्रोग्राम्स में आते हैं। तो यहाँ पर ऐसे लोग जिनको nutrition की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो ऐसे लोगों को अभी तक हमने कवर जो है, ऐसी कम्युनिटीज़ को या ऐसे एरियाज़ को अभी तक हमने कवर जो है वो कर लिया है। ऑब्जेक्टिव क्या है, अगेन यहाँ पे न्यूट्रिशनल स्टेटस इंप्रूव करना है प्री स्कूल चिल्ड्रन का, pregnant वुमेन, lactating मदर्स का, जिनका इकोनॉमिक स्टेटस बहुत ज़्यादा पुअर है, या फिर जो स्लम्स में रह रही हैं, जो ट्राइबल एरियाज के लोग हैं, या फिर ड्रॉट प्रोन रूरल एरियाज में जो रहते हैं। तो यहाँ पे जनरली अगेन फिर इन चारों फैक्टर्स पे फोकस किया जाता है। ये चारों फैक्टर्स पे तो वैसे ही हर प्रोग्राम्स में फोकस किया जाता है, तो आप बस इनका लॉन्च प्रोग्राम पढ़ लीजिए, कब लॉन्च हुआ था, इस प्रोग्राम में क्या था, कितना हमें आयरन देना है, कितना आयरन फॉलिक एसिड रिकमेंड किया गया है, क्या इनकी फुल फॉर्म्स हैं, ये सभी आपको ध्यान में रखनी है। नाउ नेक्स्ट, इसमें कौन कौन सी एक्टिविटीज हुई थी, ठीक है, इसमें कौन कौन सी एक्टिविटी हुई, अगर हम सारे एज ग्रुप के बच्चों की बात कर रहे हैं या pregnant और lactating वुमेन की बात कर रहे हैं, तो इस प्रोग्राम्स में हमें सप्लीमेंट्री nutrition प्रोवाइड करना है, health care सर्विसेज, ठीक है, वही विटामिन ए का सोल्यूशन, आयरन और फॉलिक एसिड की टैबलेट्स, ये किसके अंडर आती है, सप्लीमेंट्री nutrition के अंडर आती है। और यहाँ पर जो छः से सात महीने के बच्चे हैं उनको 300 कैलोरीज प्रोवाइड की जाए and log protein per child per day, ठीक है, 10 gram of protein per day, 10 gram of protein देना है, थर्टी थ्री हंड्रेड कैलोरीज जो है वो प्रोवाइड करनी है। जो सीवियरली मालनरिश्ड बच्चे हैं उनको 600 मतलब डबल कैलोरीज जो है वो देनी है और double gram of protein per day जो है वो रिकमेंड किया जाता है when we are talking about malnourished children. इसमें सप्लीमेंट कितना दिया जाता है, almost double to the normal range. Iron folic acid tablet और विटामिन ए का सोल्यूशन दिया जाता है pregnant और जो lactating वुमेन है उनको 600 कैलोरीज, ठीक है, 600 कैलोरीज और 200 ग्राम ऑफ प्रोटीन। ये किसकी रेंज के हैं, जो कि मालनरिश्ड बच्चे हैं उनको भी इतना रेंज देना है, और जो pregnant और lactating वुमेन है उनका रेंज भी कैलोरी और प्रोटीन का इतना ही जाता है। ऑल्सो आयरन और फॉलिक एसिड की टैबलेट्स भी हैं जो प्रोवाइड करनी है। नेक्स्ट यहाँ पे है अप्लाइड nutrition प्रोग्राम, वो था S N P supplementary nutrition programme, जिसमें हम सप्लीमेंट्स प्रोवाइड कर रहे थे। अब हम बात करते हैं अप्लाइड nutrition प्रोग्राम की। ये जो फर्स्ट इंप्लीमेंट हुआ था उड़ीसा और आंध्र प्रदेश में हुआ था 1962 में, और 1973 तक यहाँ पर सारी कंट्रीज को कवर कर लिया गया था। इस प्रोग्राम्स में क्या है, इस प्रोग्राम में क्या करना है हमें, जो हम आ, हमने जो nutrition मतलब जो हमने टेक्निक अप्लाई की है, सपोज मैंने सप्लीमेंट्री nutrition देना चालू किया है तो उसके हमें डिजायर्ड रिजल्ट्स क्या आ रहे हैं, ठीक है, हम फोकस करते हैं उनके रिजल्ट्स क्या आ रहे हैं, ठीक है। ये एक सेंट्रली एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम थी, बट अब इसको इम्प्लीमेंट किया जाता है स्टेट्स में भी। नॉट एक्सपेंडेबल है, लो प्रायोरिटी प्रोग्राम है, ठीक है। अगर मैं और nutrition प्रोग्राम से कंपेयर करूं तो इसकी प्रायोरिटी क्या है, कम है, ठीक है। यहाँ पर हम एक कम्युनिटी लेवल पे, एक इंडिविजुअल लेवल पे क्या कर रहे हैं, लोगों के न्यूट्रिशनल स्टेटस को फॉलो कर रहे हैं, उनको हम विजुअलाइज कर रहे हैं, उनको एनालाइज कर रहे हैं, उनके रिजल्ट्स को देख रहे हैं। अब कौन-कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इन्वॉल्व होती है nutrition intervention में, ठीक है। इंटरवेंशन मतलब अब जो भी हम चीज़ प्रिवेंट कर रहे हैं, ठीक है, हम कोई भी डिजीज से फाइट कर रहे हैं, जो जो हम उस पर इम्प्लीमेंटेशंस लगा रहे हैं वो सारे होते हैं इंटरवेंशन। तो अगर मैं फर्स्ट ऑर्गेनाइजेशन की बात करूं, यूनिसेफ, ये आपने पहले भी पढ़ा होगा। यूनिसेफ क्या है यहाँ पर, United Nation Children's Fund, formerly United Nation International Children Emergency Fund, United Nation Nation International Children's Emergency Fund, जो कि आया था 1946 में, ठीक है। ये एक स्पेशल प्रोग्राम्स है जिसमें क्या फोकस किया गया, अगेन किसको इम्प्रूव करना है, हेल्थ को, nutrition को, education को और जनरल वेलफेयर को हमें क्या करना है, इम्प्रूव करना है। वही अगेन ओवरऑल डेवलपमेंट की यहाँ पर बात हो रही है in terms of nutrition, health, education और वेलफेयर, ठीक है। तो यहाँ पर जो यूनिसेफ था, United Nation International Children's Emergency Fund, उसने किस पे फोकस किया, अगेन हेल्थ, nutrition, education और वेलफेयर को इम्प्रूव करने के लिए, ठीक है। 1946 में ये बनाया गया था और खत्म कब हो गया था ये, वर्ल्ड वार सेकेंड तक ये डिवास्ट हो गया था, डिवास्टेटेड, इसको खत्म कर दिया गया था बाय वर्ल्ड वॉर सेकेंड तक। आफ्टर 1950 उसके बाद फंड्स मिला थे दोबारा से इस प्रोग्राम को चलाने के लिए कि हम बच्चों की हेल्थ को, उनके वेलफेयर को किस तरीके से इम्प्रूव कर सकते हैं उन कंट्रीज में जो लेस डेवलप्ड है, ठीक है, या फिर इमरजेंसी सिचुएशन में जो एरियाज अभी भी अच्छे तरीके से डेवलप्ड नहीं है उनको हम कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, उन एरियाज को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, उस एरिया में रहने वाले लोगों को कैसे उनका nutrition स्टेटस, कैसे उनका हेल्थ चेकअप, कैसे उनके education को इम्प्रूव जो है वो कर सकते हैं। ये जो ऑर्गेनाइजेशन था, ठीक है, 1953 में अडॉप्ट किया था यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड के लिए। यूनिसेफ प्रोग्राम जो इंडिया में आया था 1949 से चलता हुआ आ रहा है, ठीक है। इसमें वही कि हर जो बच्चा यहाँ पे जन्म ले रहा है उसको अपनी बेस्ट लाइफ जीने का अधिकार है, उसको प्रॉपर हेल्थ ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, उनकी ओवरऑल डेवलपमेंट जो है वो होनी चाहिए। अगर मैं nutrition की टर्म्स में बात करूं तो यहाँ पे यूनिसेफ था, उसने क्या ट्राई किया कि यहाँ पर हम एक nutrition और हेल्थ स्टेटस को इम्प्रूव करेंगे, ठीक है, एक सोशल लेवल पे भी और एक साइकोलॉजिकल लेवल पे भी और एक उनके इमोशनल और ओवरऑल डेवलपमेंट के ऊपर भी। इंडिया जो है, इंडिया में जो पुअर पीपल है उनका यहाँ पर जो उनके बच्चे हैं उन पे पूरा फोकस किया जाएगा in terms of their nutrition, in terms of their health and in terms of their education, ठीक है। गरीबी की वजह से काफी सारे जो बच्चे हैं वो डिजीज के शिकार हो जाते हैं क्योंकि उनको प्रॉपर जो है ट्रीटमेंट नहीं मिल पाता। लेकिन यूनिसेफ है उसने क्या वादा किया, क्या ट्राई कर रहा था वो, क्या प्रोग्राम जो आपका ऑर्गेनाइजेशन था वो किस पे फोकस करता था, ओवरऑल डेवलपमेंट पे, ओवरऑल वेलफेयर जो उनका है, nutrition स्टेटस, एजुकेशन प्रोग्राम्स, ये सभी उनको प्रॉपर जो है मिलने चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे आईसीडीएस जो nutrition का स्कीम था, जो आईसीडीएस हमने पढ़ा था, उससे भी यहाँ पर सारे तरह के जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो बच्चों को प्रोवाइड होने चाहिए। हर विलेज में आंगनवाड़ी हेल्पर्स होने चाहिए, ठीक है, लोगों को हेल्प करने के लिए उनको पहले ट्रेंड किया जाता है, ठीक है, उसके बाद वो लोगों की हेल्प कर सकते हैं, जैसे बच्चों को वैक्सीन लगाना और pregnant या lactating wom को अवेयर करना, उनको जागरूक करना अबाउट their health, ठीक है, इन ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी और lactating wom को भी अवेयरनेस करना। नेक्स्ट यहाँ पे हेल्थ और इम्यूनाइजेशन की अगर मैं बात करूँ तो जो यूएनआईसीईएफ था उसने ये देखा कि हमें वैक्सीनेशन देनी है अगेंस्ट सिक्स मेजर डिजीज, जो चाइल्डहुड डिजीज है, सिक्स मेजर डिजीज, कौन कौन से disease, diphtheria, tuberculosis, whooping cough, tetanus, polio and measles. इन छह डिजीज पे उन्होंने फोकस किया कि यहाँ पर ये हम क्या करेंगे, वैक्सीन प्रोवाइड करेंगे ताकि जो आपकी डिजीज है, जो भी बीमारी है उनका रिडक्शन हो जाए और यहाँ पर हम सारी बीमारियों को हटा दें, उनको रेक्टिफाई कर दें, उनको इरेडिकेट कर दें और यहाँ पे बच्चों की हेल्थ को प्रोटेक्ट किया जाए अगेंस्ट द डिजीज। तो ये सारा था यूएनआईसीएफ का काम। नेक्स्ट यहाँ पे वाटर और सैनिटेशन की अगर मैं बात करूं तो यूएनआईसीएफ ने एक तो nutrition पे काम किया था, एक उनकी हेल्थ पे वैक्सीनेशन जो प्रोवाइड करी, दूसरा वाटर सैनिटेशन पे भी उन्होंने ध्यान दिया कि हम लोगों को पानी प्रोवाइड करेंगे, क्लीन वाटर प्रोवाइड करेंगे, जैसे रूरल एरियाज में हैंड पंप्स के द्वारा हम लोगों में वाटर की कमी को पूरा करेंगे, जो एरिया में जो पानी की कमी आ रही है उसको हम फुलफिल करेंगे। साथ ही साथ हाइजीन, सैनिटेशन और सेफ वाटर पे भी ध्यान दिया जाएगा। तो ये यूनिसेफ के सारे थे फैक्टर। नाउ डब्ल्यू एच ओ ने क्या करा, एक तो यूएनआईसीएफ ऑर्गेनाइजेशन ने साथ दिया, दूसरा डब्ल्यू एच ओ का बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। डब्ल्यू एच ओ बना था 1948 में, ठीक है, बाय यूएन मेंबर्स, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ का क्या यहाँ पर प्रो, प्रोग्राम था कि हमें यहाँ पर अगेन पब्लिक हेल्थ को इम्प्रूव करना।
डब्ल्यू एच ओ का मेन मोटो क्या था? पब्लिक हेल्थ को इम्प्रूव करना, again in terms of nutrition, health, education, welfare, ठीक है। तो जो डब्ल्यू एच ओ है, यहाँ पर हम डब्ल्यू एच ओ में हम ओवरऑल डेवलपमेंट कर रहे हैं पब्लिक हेल्थ की, ठीक है। तो डब्ल्यू एच ओ ने कैसे इसको हम डिफाइन करते हैं? The directing and coordinating authority on international health work, W H O aims at the attainment by all people of the highest possible standard of health. Maximum जो है बीमारियों को खत्म कर दे, ओवरऑल पब्लिक की हेल्थ जो है वो इम्प्रूव हो जाए, ये डब्ल्यू एच ओ का ऑब्जेक्टिव था। दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या था? हमें इम्प्रूव करने हैं लोगों की लाइफ्स को, ठीक है। जो भी डिजीज है, पॉवर्टी है, उनको खत्म करना है और उनकी जो केयर है, health care जो है वो करनी है। तो ये है यहाँ पर ओवरऑल इसका डब्ल्यू एच ओ का मोटो था, ठीक है। उसके बाद गाइडलाइंस क्या आई थी, डब्ल्यू एच ओ ने क्या गाइडलाइन दी थी, दी थी कि हमें माल nutrition से लोगों को प्रोटेक्ट करना है, किसी भी कम्युनिटी में या किसी भी बच्चे में माल nutrition की प्रॉब्लम ना रहे, और यहाँ पर जो डिजीज है, डिजीज फ्री इंडिया रहे, कौन सी डिजीज ना हो, diabetes, heart disease, stroke, cancer, ये सारे डिजीज सारी प्रिवेंट हो जाए। अनहेल्दी डाइट और लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी की वजह से हेल्थ जो है वो लोगों की खराब होती है, क्योंकि लोग फोकस नहीं करते ऑन their lifestyle. तो यहाँ पे हेल्दी डाइटरी प्रैक्टिसेस जो है वो दी गई कि आप इन प्रैक्टिसेस को फॉलो करके अपनी लाइफ को इम्प्रूव कर सकते हो, ठीक है। जब ब्रेस्ट फीड करते हैं तो हेल्थी डाइटरी जो प्रैक्टिसेस हैं उनको हमें फॉलो करना चाहिए। दूसरा क्या गाइडलाइन दी, एक तो हमारा ओवरऑल लाइफस्टाइल अच्छा होना चाहिए, फिजिकल एक्टिविटीज होनी चाहिए ताकि डिजीज फ्री इंडिया रहे, ठीक है। दूसरा, ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम पे हम डाइटरी प्रैक्टिसेस को, हेल्दी डाइटरी प्रैक्टिसेस को फॉलो करें। उसके साथ साथ हम अपने कॉग्निटिव डेवलपमेंट को, जो हमारा बिहेवियर है उसको हम इम्प्रूव करें, ठीक है, अपना साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट पे फोकस करें। और जो ओबीज या ओवरवेट लोग हैं उनको क्या करना चाहिए, उनको अपना वजन कम करना चाहिए बाय अप्लाइंग द हेल्दी और dietary practices in their lifestyle. तो ये सारे डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइंस थी in term of their nutrition. Energy कितनी होनी चाहिए, it should be balance with the energy expenditure, ठीक है। जो आप टोटल एनर्जी यूज कर रहे हो that should depend on the food you are eating, चाहे आप लो कैलोरी फूड खा रहे हो या हाई कैलोरी फूड खा रहे हो। अनहेल्दी वेट गेन के लिए यहाँ पे जो टोटल फैट है वो आपका थर्टी परसेंट से ज़्यादा इंक्रीज नहीं होना चाहिए। सैचुरेटेड फैट का कम से कम यूज करना चाहिए जो कि आपके बैड फैट्स होते हैं, ठीक है, वो उसका कितना होना चाहिए, लेस देन टेन परसेंट जाना चाहिए। ट्रांस फैट भी कम होना चाहिए, लेस देन वन परसेंट होना चाहिए, क्योंकि बैड फैट होते हैं जो कि आपकी बॉडी पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट करते हैं। शुगर का कम से कम कंज्यूम करना है, लेस देन टेन परसेंट लेना है, ठीक है। टोटल जो आपकी एनर्जी है वो लेस देन फाइव होनी चाहिए, जो कि जिससे आपकी हेल्थ जो है वो सही रह सकती है।
लेस देन फाइव ग्राम्स से हमें सॉल्ट लेना चाहिए, ठीक है। अगर ज़्यादा सॉल्ट लोगे तो हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। तो हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम से बचने के लिए, डायबिटीज़ से बचने के लिए और यहाँ पर हार्ट की डिजीज से बचने के लिए क्या करना चाहिए, हमें अपने लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करना पड़ेगा। ये सारी गाइडलाइंस ना डब्ल्यू एच ओ ने दी थी, ठीक है। केयर के बारे में हम नेक्स्ट सेशन में पढ़ेंगे। यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ की जो गाइडलाइंस आई थी वो ध्यान में रखना, ठीक है। कि, कितना उसने ये सारा बताया था कि कितना हमें सोडियम खाना है, कितना यहाँ पे एनर्जी रिडक्शन करना है, कितना हमें शुगर इंटेक कम करना है। आने वाले सेशन में कुछ और प्रोग्राम्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। होप आपको अच्छा लग रहा होगा ये सेशन। तो इसी तरीके से आप पढ़ते रहिए और वीडियोस को फॉलो करते रहिए और आपका net jrf ज़रूर क्वालिफाई होगा। अपनी कंसिस्टेंसी को मेंटेन करिए। Thank you so much, bye and take care.